हेलो दोस्तों, मैं कर्ण सिंह aadhar academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि पिछले अभी पिछले लेक्चर में हमने पाषाण काल को डिस्कस किया था, जिसमें हम लोगों ने पाषाण काल यानी पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल पढ़ा था। फिर थोड़ा सा हम लोगों ने ताम पाषाण काल को भी डिस्कस किया था। अब आज नेक्स्ट लेक्चर नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग आज अब हड़प्पा सिविलाइजेशन को डिस्कस करेंगे। मुख्यतः इसमें तीन चार चीज़ों को आज हम लोग पढ़ेंगे। एक तो सबसे पहले हड़प्पा सभ्यता की खोज कैसे हुई, और फिर दूसरा इसका ये नामकरण कैसे क्या किया गया है, और इसकी तिथि निर्धारण कैसे की गई, कौन सी तिथि क्या मान्य है, उन पर डिस्कस करेंगे। फिर थोड़ा सा इसका विस्तार देखेंगे। आज इस लेक्चर में हम लोग हड़प्पा सिविलाइजेशन का खोज, नामकरण, तिथि निर्धारण और विस्तार, चार चीज़ों को आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं आज हड़प्पा सिविलाइजेशन को। सबसे पहले तो हम लोग हड़प्पा सभ्यता के थोड़ा सा विस्तार को देख लें कि जैसे हड़प्पा जो सिविलाइजेशन से इसका नाम हड़प्पा क्यों पड़ा था, तो ये हड़प्पा इसलिए नाम दिया गया, पहला सबसे पहला टीला जो पता लगाया गया था तो ये हड़प्पा, इस कारण से इसका नाम हड़प्पा रखा गया। हम लोग आज सही मान्य रूप में कहा जाए इसको हड़प्पा सिविलाइजेशन ही कहना ज़्यादा उचित। दूसरा, हम लोग जैसे इस खोज पे आते हैं पहले, तो जैसे इसका जो सिविलाइजेशन के बारे में पता कैसे चला, तो सर्वप्रथम चार्ल्स मैसन ने इसके बारे में 1826 में लिखा था हड़प्पा के टीले के बारे में। इन्होंने हड़प्पा के टीले के बारे में थोड़ा सा विस्तृत रूप से विवरण बहुत ज़्यादा नहीं लिखा था, लेकिन हड़प्पा के टीले के बारे में इन्होंने ये बताया था कि कोई ये प्राचीन सभ्यता है जो प्राचीन काल में दबी हुई थी और ये प्राचीनतम सभ्यता है, इसके बारे में इन्होंने थोड़ा सा विवरण लिखा। लेकिन ये 1826 के बाद आएगी बात हो गई। उसके बाद अठारह सौ तिरपन जब हमारे यहाँ भारत में पहली बार रेलवे लाइन, पहली बार तो रेलवे लाइन चलाई गई, नहीं रेलवे चलाई गई मुंबई से थाने चौंतीस किलोमीटर, फिर इसके बाद मुंबई से <clears throat> दिल्ली, दिल्ली से लाहौर, दिल्ली से कराची, हर जगह हमारे यहाँ पूरे बड़े शहरों को, नगरों को रेलवे लाइन से जोड़ा जाने लगा। उसी क्रम में जब कराची से लाहौर रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी, तो जब कराची से लाहौर रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी तभी हमारे यहाँ इसके बारे में, यानी हड़प्पा के बारे में, ये यहाँ पास रेलवे लाइन बिछाई जाने के क्रम में ही एक अठारह सौ छप्पन में जब हड़प्पा से <clears throat> कुछ ईंटें निकाली गई, हड़प्पा के टीले से जब ईंटें निकाली गई, तो इसमें जो सर्वेयर थे लाइन बिछाने वाले विलियम ब्रंटन साहब, तो विलियम ब्रंटन साहब ने जब खुदाई करवा रहे थे इसके लिए, न्यू के लिए रेलवे लाइन की, तो उन्होंने रेलवे लाइन की खुदाई करवाने के दौरान ही इनको कुछ वहाँ से पुरावस्तुएं प्राप्त हुई, कुछ ईंटें प्राप्त हुई। तो ईंटें जब इनको प्राप्त हुई तो इन्होंने पहले तो आसपास के गांव वालों से, आसपास के जो निवासी थे उनसे पता किया कहीं ये प्राचीनतम कोई सभ्यता तो नहीं है। तो गांव वालों से जब इन्होंने पूछा, जानकारी तो बच्चों उन्होंने गांव वालों ने बताया कि हमारे जो पूर्वज थे दादा परदादा समय से हम लोग यहाँ से टीले से ईंटें निकाल निकाल करके ला रहे हैं और घर बनाते हैं, हम लोग ये नहीं जानते हैं कि कितनी पुरानी सभ्यता है या कितनी पुरानी ईंटें हैं या यहाँ कोई सिविलाइजेशन था। इसके बारे में गांव वालों ने बताया कि हमको कोई जानकारी नहीं है। इसके बाद जॉन विलियम ब्रेंटन साहब जो थे, जो इंजीनियर थे यानी सर्वेयर थे, इन्होंने तुरंत इसके लिए जो इसमें सर्वेयर थे अलेक्जेंडर कनिंघम, उनके पास इन पुरावस्तुओं को भेजा और इसके लिए भेजा ताकि उनको ये पता चल सके कोई प्राचीनता में सभ्यता तो नहीं जो टीले को हम उत्खनन या हमारे जो रेलवे लाइन बिछाने क्रम में सीधे क्रम में आया है, तो यदि कोई पुरानी सभ्यता हो तो इसको रोक दिया जाए काम को। तो इन्होंने उस पुरानी वस्तुओं को जो उनकी पुरावस्तुएं प्राप्त हुई थी जॉन विलियम ब्रेंटन साहब को, तो जॉन विलियम ब्रेंटन साहब ने, इनका नाम याद रखिएगा कि जिन्होंने इनको पुरावस्तुएं प्राप्त हुई थी कौन थे, जॉन विलियम ब्रेंटन साहब। इन्होंने जो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के सर्वेयर थे कौन, तो जनरल अलेक्जेंडर कनिंघम। तो जनरल अलेक्जेंडर कनिंघम के पास इन्होंने पुरावस्तुओं को भेजा। जब उनके पास भेजा तो कनिंघम साहब ने अठारह सौ तिरपन से लेकर के अठारह सौ छप्पन के बीच में दो बार हड़प्पा का दौरा किया। लेकिन वहाँ हड़प्पा का दौरा करने के बाद उन्होंने उसके हड़प्पा के महत्व को नहीं समझ पाए। एक्चुअली हड़प्पा सिविलाइजेशन के महत्व को ना समझते हुए उन्होंने ये बताया कि ये मुश्किल से 300 से 400 साल पुरानी कोई राजाओं की कोटी रही होगी या ये पूरा कोई टीला रहा होगा। इसके बारे में उन्होंने सिर्फ इतना विवरण दिया कि 300 से 400 पुरानी कोई ये टीला है या कोटी रही होगी और इसके हड़प्पा के जो प्राचीनतम सभ्यता के महत्व को ये नहीं समझ पाए। ये फिर अठारह सौ छप्पन के बाद ही जब अठारह सौ छियासी में इन्होंने रिपोर्ट दी, उसके बाद ये आई गई बात हो गई। इसके बाद हमारे यहाँ अभी तक कोई भारत में बच्चों को कोई पुरातत्व विभाग अभी तक स्थापित नहीं हुआ था। अब हमारे यहाँ भारतीय पुरातत्व अधिनियम लाया गया कब, तो 1904 में, जब हमारे यहाँ लॉर्ड कर्जन <clears throat> लॉर्ड कर्जन साहब जो गवर्नर जनरल थे तो उन्होंने ये एक्ट लेके आए और भारतीय पुरातत्व अधिनियम, और भारतीय पुरातत्व अधिनियम के तहत ही हमारे यहाँ भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना की गई, जिसमें एक इसमें पद सृजन किया गया जिसका प्रमुख होगा वो महानिदेशक कहलाएगा। अब इसमें जो महानिदेशक का पद का सृजन किया गया, इस पर कई लोग आए गए बैठे, लेकिन जब उन्नीस सौ उन्नीस बीस में इस पद पर नियुक्ति हुई किसकी, सर जॉन मार्शल साहब की। तो जब सर जॉन मार्शल साहब की इस पद पर नियुक्ति हुई बच्चों, तो इन्होंने जो महानिदेशक थे इस समय भारतीय पुरातत्व विभाग के कौन, सर जॉन मार्शल, उन्हीं के निर्देश पर 1921 में दो टीमें भेजी गई। एक तो 1921 में टीम भेजी गई किसके लिए, तो दयाराम साहनी के नेतृत्व में पाकिस्तान के जो आज पंजाब प्रांत के साहिवाल डिस्ट्रिक्ट में हड़प्पा था, तो उसके उत्खनन के लिए। दूसरी टीम हमारे यहाँ जो भेजी गई, तो जब इन्होंने इसके दूसरे जो ये कहाँ, ये ध्यान रखिएगा कि जो हड़प्पा कहाँ स्थल स्थित है, तो वर्तमान में पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के मांटगोमरी डिस्ट्रिक्ट में रावी नदी के बाएं तट पर स्थित है। कहाँ पास, तो ये आज पाकिस्तान वाले पंजाब में। इसके बाद जैसे इन्होंने जब ये दयाराम साहनी के नेतृत्व में टीम गई, वहां उत्खनन का कार्य चालू किया, उन्होंने पुनर्न्वेषण करना चालू किया हड़प्पा सभ्यता का। अब इसके बाद फिर दूसरी टीम भेजी गई किसके उत्खनन करने के लिए, तो <clears throat> मोहनजोदड़ो को उत्खनन करने के लिए। और दूसरी टीम जो मोहनजोदड़ो को उत्खनन करने के लिए भेजी गई वो किसके नेतृत्व में भेजी गई, तो राखालदास बनर्जी साहब के नेतृत्व में। अब जैसे इसमें थोड़ा से देखिएगा, राखालदास बनर्जी साहब की फोटो भी इसमें लगी हुई है अच्छी सी, और इनको नेतृत्व में 1822 में दूसरे राखालदास बनर्जी साहब के नेतृत्व में एक टीम नियुक्त की गई और ये टीम भेजी गई सिंधु प्रांत में जो स्थित लरकाना डिस्ट्रिक्ट में था, कौन सा, मोहनजोदड़ो। तो ये मोहनजोदड़ो के उत्खनन के लिए लरकाना डिस्ट्रिक्ट में भेजी गई। तो अब इन्होंने गए तो इनको मोहनजोदड़ो के जो टीला था, इसके लिए मोहनजोदड़ो का शाब्दिक जो अर्थ है बच्चों, मृतकों का टीला। तो इन्होंने मृतकों का टीला जो था तो उसका उत्खनन करने के लिए उनकी टीम में राखालदास बनर्जी साहब की नेतृत्व टीम भेजी गई और इनको ही पुनर्न्वेषण करना था कि कहीं कोई पुरानी प्राचीनतम सभ्यता तो नहीं है। और इन्होंने जब अन्वेषण करके बताया कि कोई पुरानी ये सभ्यता है, तो उसके बाद ही फिर 1922-23 में हमारे यहाँ जो पुरातत्व विभाग के सर जॉन मार्शल साहब के निर्देशन में उनका ध्यान उस ओर आकर्षित हुआ और उन्होंने फिर एक टीम बाकायदे बृहद भेजी जो उत्खनन करने के लिए हड़प्पा का भी और मोहनजोदड़ो का। जब इन दोनों लोगों ने पता लगाया कि कोई प्राचीनतम सभ्यता है, तो इसके बाद ही हमारे यहाँ 1923 से लेकर 1924 तक हड़प्पा का भी और मोहनजोदड़ो का दोनों का व्यापक उत्खनन करवाया गया। जब इनका व्यापक उत्खनन करवाया गया तो हमारे यहाँ ये पूरी सभ्यता एक महानगर के रूप में प्रकट हुई, जो हड़प्पा पूरा एक नगरी सभ्यता के रूप में और मोहनजोदड़ो भी। उसके बाद इन दोनों ने अपना, दयाराम साहनी साहब जो हड़प्पा का और राखालदास बनर्जी साहब ने मोहनजोदड़ो का, इन दोनों ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की और इन्हीं इन्हीं के प्रतिवेदन के आधार पर फिर जब इन्होंने अपनी उत्खनन करवाया, उत्खनन के फलस्वरूप इन्होंने जब रिपोर्ट प्रस्तुत की, तो इन्हीं की रिपोर्ट के आधार पर ही फिर 1924 में 1924 में सर जॉन मार्शल ने सिंधु सभ्यता की विधिवत घोषणा की। और जब सिंधु सभ्यता की उन्होंने विधिवत घोषणा की, उसके बाद इन्होंने बताया कि ये कोई प्राचीनतम सभ्यता थी और ये बताया कि लगभग 5000 साल वर्ष ये पुरानी प्राचीनतम सभ्यता है। कब? तो जब इन्होंने दयाराम साहनी और मोहनजोदड़ो ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की, उसकी रिपोर्ट के आधार पर ही सर जॉन मार्शल साहब ने घोषणा किया कि 5000 साल पुरानी सभ्यता है। अब बच्चों ये ध्यान रखिएगा, जब इन्होंने ये बताया कि 5000 साल पुरानी सभ्यता है, अब समस्या आई इसकी तिथि निर्धारण को लेकर के, क्योंकि इन्होंने तो ये बताया सर जॉन मार्शल साहब ने कि इन्होंने सर जॉन साहब मार्शल साहब ने बताया कि ये जो सभ्यता है तो ये सभ्यता करीब 5000 साल पुरानी सभ्यता है। जब इन्होंने 5000 साल पुरानी इस सभ्यता को बताया तो अब समस्या आई कि इन्होंने तो ये बता दिया कि भाई कि ये 3250 से लेकर के 2750 तक ईसा पूर्व के समय विकसित सभ्यता के रूप में हड़प्पा सभ्यता एक शिखर पर थी, यानी अपने विकसित रूप स्वरूप अवस्था में थी। अब जब इन्होंने ये बताया कि 3250 से लेकर 2750 तक ये अपने प्रारंभिक अवस्था से शिखर तक पहुंची, यानी विकसित अवस्था तक पहुंची। अब उसके बाद ही इसका फिर हमारे यहाँ जैसे ओल्ड एनसीईआरटी का भी याद रखना है, तो ओल्ड एनसीईआरटी हमारे यहाँ क्या डेट देती है, ओल्ड एनसीईआरटी हमारे यहाँ बताती है कि 2500 से 1800 ईसा पूर्व इसका काल था, जो ओल्ड एनसीईआरटी यानी रामशरण शर्मा साहब ने बुक्स लिखी है। जैसे हमारे यहाँ जैसे 2300 से लेकर के 1750 ईसा पूर्व तक ये कार्बन डेटिंग द्वारा जो रेडियो कार्बन तिथि है, अभी ध्यान रखिए कि ये रेडियो कार्बन जो तिथि है बच्चों, यही हमारे यहाँ सर्वमान्य सर्वमान्य तिथि एवं प्रमाणिक तिथि मानी जाती है, एवं प्रमाणिक तिथि इसी को माना जाता है, क्योंकि इसमें सी फोर्टीन का उपयोग किया जाता है यानी रेडियो कार्बन का। और सी फोर्टीन रेडियो कार्बन की जैसे हम लोग इलेवंथ वगैरह में पढ़ते थे, अर्धआयु वगैरह रेडियो एक्टिव तत्व से निकालते थे, तो उसी प्रकार इसमें जो रेडियो कार्बन तिथि का सी फोर्टीन का उपयोग करके रेडियो कार्बन तिथि से तिथि निर्धारण किया जाता है किसी भी आज पुरानी वस्तुओं का। अब तो आज वर्तमान में बहुत सारी विधियाँ आ गई हैं बच्चों, अब तो यूरेनियम डेटिंग वगैरह का प्रयोग किया जाने लगा। अब तो एग्जैक्ट हम एक घंटे पहले, आधे घंटे पहले तक का और एक दस मिनट पहले तक का सब <clears throat> निकाल सकते हैं कितनी वर्ष पुरानी है। किसी की डेथ होती है तो आजकल हमारे यहाँ डीएनए फिंगरप्रिंटिंग वगैरह में और दूसरा यूरिन डेटिंग से अब सब ज्ञात कर लेते हैं। तो आज तक तो हमारे यहाँ एग्जैक्ट समय निकालने के लिए विधि आ गई है, लेकिन पहले हमारे पास सी फोर्टीन ही थी जिससे हम किसी चीज़ का तिथि निर्धारण करते थे। तो अब ध्यान रखिएगा, इसके अलावा हमारे यहाँ मैके महोदय और <clears throat> सर जॉन मार्शल, फिर मॉर्टिमर व्हीलर, बहुत सारे लोगों ने, गार्डन चाइल्ड ने, सब ने डेट बताई है हड़प्पा सभ्यता के इस एक काल से एक काल तक थी। लेकिन हमको तीन डेट याद रखनी है। पहले तो एक तो रेडियो कार्बन तिथि जो साइंटिफिक है कि जो क्या बताती है कि तेईस सौ से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व इसका काल था। दूसरा हमको याद रखना है कि जो ओल्ड एनसीईआरटी है रामशरण शर्मा साहब ने लिखा है, रामशरण शर्मा साहब ने इसको पच्चीस सौ से अठारह सौ ईसा पूर्व बताया है ओल्ड एनसीईआरटी में। वही पास तीसरा हमारे यहाँ याद रखना है क्योंकि जो के नेतृत्व में हड़प्पा सभ्यता की खोज हुई, जिन्होंने उत्खनन व्यापक इसका सब करवाया, सर जॉन मार्शल साहब ने जो बताया है तो बत्तीस सौ पचास से सत्ताईस सौ पचास ईसा पूर्व। वैसे भी उन्होंने बताया कि ये लगभग पाँच हज़ार ईसा पूर्व की ये सभ्यता थी हड़प्पा सभ्यता, उतनी पाँच हज़ार साल या पाँच हज़ार वर्ष पुरानी सभ्यता थी। उन्होंने इन्होंने ये तीन डेट हमको याद रखना है। नेक्स्ट ये ध्यान रखना है बच्चों कि जैसे जब इसकी तिथि निर्धारण की समस्या समाप्त हुई, उसके बाद आ गया कि इसका नामकरण, नाम क्या होना चाहिए हड़प्पा सभ्यता का सही। एक्चुअली पहले सर्वप्रथम जब इसका उत्खनन करवाया गया तो इसको उत्खनन करवाने के दौरान इसमें जो स्थल मिले तो सबसे पहले तो पहला तो हड़प्पा टीला प्राप्त हुआ, हड़प्पा टीला को उत्खनन करवाया गया। जब हड़प्पा टीला को उत्खनन करवाया गया उसके बाद फिर जब हड़प्पा टीले की खोज हुई उसके बाद ही एक वर्ष बाद ही उन्नीस सौ इक्कीस के बाद उन्नीस सौ बाईस में फिर मोहनजोदड़ो को उत्खनन करवाया गया। अब फिर उसके बाद जैसे हम मान लीजिए कि मोहनजोदड़ो के उत्खनन के बाद ही आमरी, कोट दीजी सभी कहाँ सिंधु घाटी नदी के क्षेत्र में, जो सिंधु नदी घाटी क्षेत्र हम उसको कहते हैं, सिंधु और सहायक नदियों के जो बीच की घाटी का सब क्षेत्र है तो आपका, ये सिंधु नदी घाटी क्षेत्र में सब स्थल प्राप्त हुए। जैसे हमको हरियाणा से बनावली, मिथातल, राखीगढ़ी वगैरह सब प्राप्त हुआ। वहीं पास कालीबंगा प्राप्त हुआ, कहाँ से, राजस्थान से। फिर सिंधु क्षेत्र से हमको प्राप्त हुए कोटदीजी, आमरी, तो आमरी, कोटदीजी और जुड़ी जोदड़ो वगैरह सब हमको कहाँ से प्राप्त हुए, सिंध प्रांत से।
इसीलिए सिंधु घाटी के क्षेत्र सर्वाधिक स्थल प्राप्त हुए, इसीलिए इसको हमारे यहाँ नाम पहले तो हड़प्पा सभ्यता रखा गया था क्योंकि पहला स्थल था खुदाई होने के पश्चात सर्वप्रथम जो हड़प्पा स्थल की खुदाई हुई, इसलिए इसका नाम हड़प्पा रखा गया। लेकिन फिर आगे चल करके जब आगे चल करके इसके और स्थलों खुदाई की गई तो इसके जो इससे संबंधित जो स्थल थे ये सिंधु नदी के घाटी के पर केंद्रित थे। वहां पास केंद्रित होने के कारण ही इसका नाम क्या कर दिया गया, तो सिंधु घाटी की सभ्यता इसका नाम कर दिया गया। क्योंकि पहला तो हड़प्पा टीले का नाम हड़प्पा टीला मिला, इस कारण से उसको हड़प्पा सभ्यता रखा गया नाम। दूसरा नाम इसका क्या किया गया फिर, सिंधु नदी घाटी के क्षेत्र में स्थित होने के कारण, केंद्रित होने के कारण इसका नाम सिंधु घाटी की सभ्यता किया गया। और बाद में जब और उत्खनन करवाया गया तो इसके हम आपको सिंधु घाटी के क्षेत्र से बाहर सब स्थल मिलना चालू हो गए। जैसे हमारे यहाँ धौलावीरा कहाँ प्राप्त हुआ, तो गुजरात में, सुरकोटदा गुजरात में, रंगपुर गुजरात में, लोथल गुजरात में, वहीं पास आलमगीरपुर तो गंगा यमुना घा, घाटी क्षेत्र में, जैसे हमारे यहाँ मेरठ डिस्ट्रिक्ट जो हिंडन नदी के तट पर स्थित था, कौन सा, आलमगीरपुर। वहीं पास हमारे यहाँ फिर नीचे गए हम तो भगवत राव और दायमाबाद कहाँ से, महाराष्ट्र से सब प्राप्त होते हैं। तो इसी कारण से जैसे इससे संबंधित जो स्थल थे इस सिंधु घाटी के बाहर मिले, जो अफगानिस्तान में, पाकिस्तान में और भारत के अन्य क्षेत्रों से सब प्राप्त हुए, तो इसके फैले होने के कारण ही अब इसका नाम सिंधु घाटी की सभ्यता कहना उचित नहीं रह गया। अब इसी कारण से इसका सिंधु घाटी सभ्यता नाम कहना उचित नहीं रहेगा तो पुनः इस सभ्यता का नाम हड़प्पा सभ्यता कर दिया गया, क्योंकि इस विलुप्त सभ्यता का पहला स्थल जो था, जो खोजा गया वो कौन सा था, तो हड़प्पा था। तो जो विलुप्त सभ्यता का पहला खोजा गया स्थल था, प्रथम ज्ञात स्थल हड़प्पा था, इसी कारण से इसका नाम पुनः हड़प्पा कर दिया गया। अब ये ध्यान रखिएगा कि इस काल के जैसे हड़प्पाई जो लोग थे, तो इस काल के जैसे हमको इनके तांबे के औजार भी मिलते हैं, पत्थर के औजार भी हमको प्राप्त होते हैं, इसीलिए इसको हम लोग ताम पाषाणिक सभ्यता भी कहते हैं। तो इसको नाम एक रखा जाता है कौन सा, ताम पाषाणिक सभ्यता के नाम से भी ये सभ्यता जा, जानी जाती है, क्योंकि इस काल के जो लोग थे वो तांबे और पत्थर के औजारों का उपयोग करते थे, तांबे या पत्थर के औजारों को बनाते थे। नेक्स्ट हमको इसको कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है। हड़प्पा सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता क्यों कहते हैं? इसका रीजन था कि जो हड़प्पाई लोग थे ये तांबा में टिन मिला करके कांसा बनाते थे, ब्रॉन्ज बनाते थे, और तांबा में टिन मिला के जो ब्रॉन्ज बनाने के कारण ही जो ये कांसा का सर्वप्रथम कहा जाए तो कांसा बनाने का धातु का कार्य इन्होंने ही चालू किया। इसी कारण से इसको कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि सर्वप्रथम ये तांबा में टिन मिला करके <clears throat> तैयार करते थे कौन सा धातु, तो कांसा। तो इसी कारण से इसको कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। अब ये ध्यान रखिएगा बच्चों कि जैसे इसका नाम जैसे कांस्य युगीन सभ्यता भी कहते हैं, दूसरा इसको हम लोग प्रथम नगरी सभ्यता के नाम से भी जानते हैं।
प्रथम नगरी सभ्यता के नाम से भी जा, जाना जाता है और इसी को सिंधु और हकरा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। हकरा या सरस्वती या घग्गर जो नदी थी जो हरियाणा से यानी निकलती थी पंजाब साइड से हरियाणा होते हुए राजस्थान तक आती थी, आज गंगा नहर निकली हुई है जो सतलज से। इसी प्रकार पहले जो घग्गर नदी थी दृष्टवती, जिसको कि कहा जाता था कि आके सरस्वती फिर विलुप्त हो गई, जो तो इसी कारण से इसको हकरा या सिंधु हकरा सभ्यता या सिंधु सरस्वती सभ्यता भी कहा जाता है और इसको प्रथम नगरी, विश्व की प्रथम नगरी सभ्यता भी हम लोग नाम से जानते हैं। तो इतने सारे नामों से जाना जाता है। थोड़ा सा ये ध्यान रखिएगा, जैसे कभी कभार हमसे मेंस में मान लीजिए पूछ ले पाँच नंबर में कि हड़प्पा सभ्यता के <clears throat> नामकरण का निर्धारण कीजिए, तो पहला बताएंगे पहला हड़प्पा सभ्यता इसका नाम रखा गया क्योंकि हड़प्पा टीला पहला प्राप्त हुआ। दूसरा फिर इसका सिंधु घाटी सभ्यता नाम किया गया। फिर तीसरा इसका कि सिंधु घाटी के बाहर क्षेत्र से मिले पुनः इसका नाम हड़प्पा सभ्यता कर दिया गया। नेक्स्ट इसको हम लोग तामपाषाणिक सभ्यता के नाम से जानते हैं क्योंकि इस काल के लोग तांबा में कांसा, तांबा मिट्टी मिला के कांसा बनाते थे, इसलिए इसको हम लोग कांस्ययुगीन सभ्यता भी कहते हैं। नेक्स्ट इसको हम लोग आद्य ऐतिहासिक सभ्यता भी कहते हैं क्योंकि इस काल के हमको दोनों साक्ष्य प्राप्त होते हैं, पुरातात्विक साक्ष्य भी और साहित्यिक साक्ष्य भी। लेकिन अभी तक पुरातात्विक साक्ष्यों के आधार पर पूरा इसका इतिहास लेखन हुआ है, साहित्यिक साक्ष्य को अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है, इसीलिए इसको हम लोग आद्य ऐतिहासिक सभ्यता भी कहते हैं। नेक्स्ट इसको विश्व की प्रथम नगरी सभ्यता भी कहा जाता है क्योंकि पूरा यहाँ नगर नियोजन पूरा व्यापक रूप से इनका टाउनशिप वगैरह सब प्राप्त हुई है। साथ ही साथ इसको हम लोग कि विश्व की प्रथम नगरी सभ्यता के अलावा इसको हम लोग सिंधु और सिंधु नदी या सिंधु हकरा नदी सभ्यता भी कहते हैं, सिंधु हकरा सभ्यता के नाम से इसको। नेक्स्ट बच्चों अब आ जाए हम लोग इस इसको मान लीजिए हमारे पास सोर्सेस क्या हैं हड़प्पा सभ्यता को जानने का, क्योंकि आज तक हम लोग लिपि तो अभी तक पढ़ नहीं पाए हैं। आज तक विश्व में बहुत सारे विश्व के सब वैज्ञानिकों ने जो लिपि शास्त्री हैं तो लिपि विद्वान ने पढ़ने का प्रयास किया, लेकिन आज तक इसकी लिपि को अभी तक नहीं पढ़ा जा सका है हड़प्पा सभ्यता का। हमारे पास एकमात्र स्रोत है जो जानने का हड़प्पा सभ्यता के बारे में, वो कौन सा स्रोत है? तो पुरातात्विक स्रोत। और मात्र पुरातात्विक स्रोत के आधार पर ही हड़प्पा के संबंध में हमको पूरी जानकारी मिलती है। पुरातात्विक स्रोत में जैसे यहाँ से बिल्डिंग है, भवन है, जो मिट्टी के बर्तन हैं, मुद्राएं आदि सब जो यहाँ से हमको मिले हैं, उन्हीं के आधार पर ही इसका हड़प्पा सभ्यता का पूरा लेखन कार्य हुआ है। इसीलिए हमारे पास एकमात्र स्रोत है कौन सा? तो पुरातात्विक स्रोत। और पुरातात्विक स्रोत के आधार पर ही पूरा हड़प्पा सभ्यता का लेखन कार्य हुआ है। नेक्स्ट बच्चों थोड़ा सा हम लोग आ जाएं किस पर, तो जो इस हड़प्पा के सभ्यता के विस्तार पर। जैसे हड़प्पा सभ्यता का जो विस्तार था कि कहाँ से कहाँ तक था, तो जैसे हमको पूर्व में देख, उत्तर में देखेंगे तो कौन सा स्थल मिलता है, तो मांडा। तो जैसे उत्तर में हमको मांडा प्राप्त होता है, और मांडा आज वर्तमान में कहाँ है, तो जम्मू कश्मीर में। तो जम्मू कश्मीर में जैसे हमको यहाँ से मांडा प्राप्त होता है, तो मांडा हमको कहाँ से मिला है, तो जम्मू एंड कश्मीर से। ये अखनूर डिस्ट्रिक्ट है, अखनूर जिला।
जम्मू एंड कश्मीर, तो अखनूर डिस्ट्रिक्ट से प्राप्त होता है। ये सबसे हमारा नॉर्दर्न साइड है। इसके बाद सबसे हम वेस्टर्न साइड पे जाएं, यानी सबसे पश्चिमी सीमा, तो ये सुतका गेंडोर है। सुतका गेंडोर ये कहाँ है? तो ये बलूचिस्तान जो प्रांत है पाकिस्तान का, तो पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में है। ये पाकिस्तान के बलूचिस्तान से हमको प्राप्त हुआ है। सबसे ईस्टर्न साइड है वो, <clears throat> यानी सबसे वेस्टर्न साइड। तो इसके बाद हम लोग देखें तो जो हमारे यहाँ सबसे हमको प्राप्त होता है कौन सा? आलमगीरपुर। ये आलमगीरपुर वर्तमान में लेंगे तो यमुना रिवर के फ्रंट पास मिलता है, तो इसको हम लोग आलमगीरपुर कहते हैं। ये सबसे हमारा कहा जाए तो ईस्टर्न साइड आलमगीरपुर, ये मेरठ डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश में से प्राप्त हुआ है। और सबसे हम जाए साउदर्न साइड, तो सबसे साउदर्न साइड जो हमको प्राप्त हुई है तो ये हमारी दायमाबाद है। कहाँ से? महाराष्ट्र से। तो सबसे साउदर्न साइड दायमाबाद ये महाराष्ट्र से प्राप्त हुई है, महाराष्ट्र से सबसे साउदर्न पॉइंट साइड। अब ये ध्यान रखिए कि जैसे मान लीजिए हमारे यहाँ हम लोग हड़प्पा सभ्यता का जो निर्धारण करते हैं कि नॉर्थ और साउथ एंड वेस्ट और ईस्ट, तो हमारा सबसे जो उत्तरी साइड है मांडा है, और हमारी ईस्टर्न साइड तो आलमगीरपुर है, आलमगीरपुर। नेक्स्ट हमारी जो वेस्टर्न साइड है सुतका गेंडोर, सुतका गेंडोर। और हमारी जो साउदर्न साइड है कौन सी है? तो दायमाबाद। कहाँ से? तो महाराष्ट्र से मिली। तो हमको थोड़ा सा ये याद रखना है कि मान लीजिए कि हड़प्पा सभ्यता का आपसे उत्तरी सीमा कहा जाए तो मांडा है जम्मू एंड कश्मीर में, जो अखनूर डिस्ट्रिक्ट से हमको प्राप्त हुआ है। और हमारी मान लीजिए कहा जाए वेस्टर्न साइड तो सुतका गेंडोर है, ये कहाँ से? तो बलूचिस्तान जो प्रांत है तो पाकिस्तान से हमको प्राप्त हुई है, तो बलूचिस्तान प्रांत पाकिस्तान से सुतका गेंडोर मिला है। वहीं पास जैसे ईस्टर्न साइड तो आलमगीरपुर कहाँ? तो ये मेरठ डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश से हमको प्राप्त हुआ है। और दायमाबाद तो हमारी सबसे साउदर्न साइड है, ये आज वर्तमान में लेंगे तो अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट है, तो अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र से प्राप्त हुआ है दायमाबाद। ये तो हमारे जो चारों दिशाओं की सीमाएं हैं। थोड़ा सा ये ध्यान रखिएगा कि इसके अलावा हमको जैसे बहुत सारी जो साइटें जो प्राप्त हुई हैं नॉर्दर्न ईस्टर्न, कि जैसे हमारे यहाँ जो हमारे <clears throat> कहाँ से रोपड़ कहाँ से मिला है तो आज पंजाब और हरियाणा का बॉर्डर है। इसके बाद राखी गढ़ी है, बनावली है, और <clears throat> तो राखी गढ़ी, बनावली, मिताथल ये हमको सब हरियाणा प्रांत से प्राप्त हुआ है। जैसे वहीं पास हम आते हैं कहाँ पास? राजस्थान में। तो राजस्थान में हमको जो मिला है तो कौन सा मिला है? तो हमको राजस्थान से कालीबंगा स्थल प्राप्त हुआ है। वही पाकिस्तान के पंजाब प्रांत से तो हमको कौन सा, तो हड़प्पा। सिंध प्रांत से तो मोहनजोदड़ो, जुड़ीर जोदड़ो, कोट दीजी, आमरी, चन्हू दड़ो, ये सब सिंध प्रांत से प्राप्त हुए हैं। बलूचिस्तान प्रांत से तो हमको सोतका कोह मिलता है और सुतका गेंडोर मिलता है। तो ये सब हमको जैसे बालाकोट, आमरी वगैरह, ये सब किसमें, चन्नू दड़ो वगैरह, ये सब सिंध प्रांत में हैं। ये पूरा सिंध प्रांत के सब स्थल हैं जो हमको प्राप्त हुए हैं। और जैसे बलूचिस्तान प्रांत से तो सोतका कोह और सुतका गेंडोर मिला है। वहीं पास हमारे यहाँ जो गुजरात प्रांत से, तो गुजरात प्रांत से भी बहुत सारे स्थल मिले हैं, जैसे धौलावीरा है, सुरकोटदा है, कुंतासी है, लोथल है, रंगपुर है आदि सब स्थल हमको कहाँ से, गुजरात से मिले हैं। वहीं पास हमारे यहाँ महाराष्ट्र से तो दायमाबाद मिला है और उत्तर प्रदेश से तो आलमगीर। ये तो प्रमुख स्थल हैं बच्चों जो प्राप्त हुए हैं। थोड़ा सा आगे हम अभी नेक्स्ट वीडियो में फिर हम लोग स्थलों के बारे में भी डिस्कस करेंगे कि कौन से स्थल सब कहाँ स्थित हैं, यहाँ से कहाँ क्या क्या प्रमुख चीज़ें सब हमको प्राप्त हुई हैं। अब पहले तो हम लोग इसका थोड़ा सा विस्तार बस जान लें कि जैसे इसका जो विस्तार है हड़प्पा सभ्यता का, तो ये उन्नीस सौ सैंतालीस में जब इसका उत्खनन हुआ था, जब उत्खनन उन्नीस सौ सैंतालीस तक आ जाए, उत्खनन तो हमारे यहाँ चालू हुआ पहले, सबसे पहले तो उन्नीस सौ इक्कीस बाईस से ही, लेकिन जब उन्नीस सौ सैंतालीस तक लेंगे तो मात्र चालीस बस्तियाँ हमको इसकी प्रकाश में आई थी। हम चालीस बस्तियों के बारे में जानते थे, इससे ज़्यादा हमारे पास अभी तक बस्तियों के बारे में जानकारी नहीं थी। मात्र चालीस बस्तियों के बारे में ही याद थी जो स्थल प्राप्त हुए थे। लेकिन वर्तमान में कहा जाए तो पूरे चाहे भारतवर्ष, पाकिस्तान और अफगानिस्तान मिला लें तो टोटल अब सोलह सौ से ज़्यादा बस्तियां प्रकाश में आ चुकी हैं। सोलह सौ से ज़्यादा साइटें इसकी हड़प्पा सभ्यता की पूरी प्रकाश में आ चुकी हैं, जो कि अभी जो हम लोग डिस्कस कर रहे थे, जिसमें से कि नौ सौ पच्चीस बस्तियां तो करीब कहाँ से हैं, भारत में, चार सौ पचहत्तर पाकिस्तान में और अफगानिस्तान में स्थित। जैसे हड़प्पा जो सभ्यता थी, तो हड़प्पा सभ्यता का जो विस्तार है तो सर्वाधिक आज भी लेंगे, सर्वाधिक इसकी जो साइटें मिली हैं, बस्तियां कहाँ मिली हैं, नौ सौ पच्चीस करीब भारत में, और फिर चार सौ पचहत्तर तो अफगानिस्तान और कहाँ तो पाकिस्तान से प्राप्त हुई। जैसे जो हड़प्पा सभ्यता क्षेत्र की सीमा का जो भी हम लोग निर्धारण कर रहे थे, जैसे मान लीजिए उत्तरी सीमा कहा जाए तो उत्तरी सीमा कहाँ से <clears throat> प्राप्त होती है, सबसे पहले तो पश्चिमी ले लें, सुतका गेंडोर, तो कहाँ बलूचिस्तान प्रांत है कहाँ, तो ये सुतका गेंडोर जो है तो बलूचिस्तान प्रांत पाकिस्तान से हमको प्राप्त होता है, सबसे पश्चिम की सीमा है। वहीं पास पश्चिम क्षेत्र के बाद आप आ जाए पूरब क्षेत्र की सीमा, तो पूरब क्षेत्र की सीमा कहाँ है, तो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था आलमगीरपुर, जो आज वर्तमान में ये मेरठ डिस्ट्रिक्ट में आता है, हिंडन नदी के तट पर स्थित था। वहीं पास जैसे हमारी जो ईस्टर्न साइड है ये तो आलमगीरपुर है। अब जैसे हमारी सबसे उत्तरी सीमा, तो उत्तरी सीमा सबसे हमारी कौन सी थी, तो मांडा, ये आज वर्तमान में लेंगे तो अखनूर डिस्ट्रिक्ट जो जम्मू कश्मीर में है वहां से हमको प्राप्त हुआ है। और जो हमारी साउदर्न साइड थी यानी दक्षिणी सीमा, ये हमारी दक्षिणी सीमा दक्षिण में दाइमाबाद, ये कहाँ है, तो वर्तमान में जिला महाराष्ट्र में जो अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट है वहां से हमको ये प्राप्त हुआ है। अब थोड़ा सा हमको ये ध्यान रखना है कि इसका जो भौगोलिक पूरा कहा जाए ये क्षेत्रफल कितना था, तो आज इसका भौगोलिक क्षेत्रफल यदि मिस्र की सभ्यता से आप देखेंगे बच्चों, तो मिस्र की सभ्यता से करीब करीब ये बीस गुना ज़्यादा बड़ी ये सभ्यता थी। यदि हम मिस्र की सभ्यता का और मेसोपोटामिया सभ्यता को दोनों को मिला दें तो मिस्र और मेसोपोटामिया की सभ्यता दोनों के लिए हम मिला देते हैं तो उनके कुल सम्मिलित क्षेत्र का करीब करीब बारह गुना पूरा विशाल सभ्यता। तो हमको थोड़ा से जैसे इनका आपको उत्तरी पश्चिमी साइटों को याद रखना है कि जैसे मान लीजिए हमसे पूछा जाता है कि नॉर्दर्न साइट कौन सी थी, मांडा, साउदर्न साइट तो दाइमाबाद, और हमारी जैसे मान लीजिए कि आपसे ईस्टर्न साइड आलमगीर, आलमगीरपुर, और मान लीजिए वेस्टर्न साइड तो सुतकागेंडो, सुतकागेंडो। तो इनको चारों को हमको याद रखना है कि हमारी ये जो सीमा का निर्धारण करते हैं, उत्तरी सीमा हमारी मांडा और दक्षिणी सीमा दाइमाबाद और हमारी वेस्टर्न साइड सुतकागेंडोर और हमारी पूर्वी साइड तो आलमगीर। तो बच्चों ये तो थोड़ा सा विस्तार तक हम लोगों ने आज डिस्कस किया। अब आगे जो इसके महत्वपूर्ण सब स्थल हैं, तो महत्वपूर्ण स्थलों पर अब नेक्स्ट हम लोग वीडियो मिलेंगे तो वहाँ पर हम लोग महत्वपूर्ण स्थलों सबको डिस्कस करेंगे। इसमें हम लोगों ने चार चीज़ें पढ़ी। सबसे पहले हम लोगों ने हड़प्पा सभ्यता खोज कैसे क्या हुई उसको पढ़ा। दूसरा फिर हम लोगों ने इसका नामकरण है वो पहले तिथि निर्धारण कैसे किया गया, तो कौन कौन सी तिथियां जो मान्य है, तो हमको रेडियो कार्बन तिथि और सर जॉन मार्शल की तिथि और साथ ही साथ जो ओल्ड एनसीईआरटी तिथि, तो ये हमको तीन याद रखना है। फिर उसके बाद इसका नामकरण कैसे क्या किया गया, तो नामकरण जैसे मान लीजिए हड़प्पा, फिर सिंधु घाटी सभ्यता, फिर उसके बाद <clears throat> दोबारा से हड़प्पा सभ्यता, फिर इसको ताम्रपाषाणिक सभ्यता, फिर इसको आदि ऐतिहासिक सभ्यता और इसको कांस्ययुगीन की सभ्यता और प्रथम नगरी सभ्यता, तो जो और सिंधु हकरा सभ्यता के नाम से कैसे जाना जाता है, तो ये हम लोग उन सब डिस्कस किया। फिर इसके बाद हम लोग इसका विस्तार देखें हम लोग कि कहाँ से कहाँ तक विस्तार इसका था, फिर इसके पास सोर्सेज क्या है हमारे पास जाने के, चार पांच चीज़ों का आज हम लोगों ने डिस्कस किया इस वीडियो में। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलते हैं पुनः सभी प्रमुख स्थलों को लेकर। धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू।